गृह मंत्री amit shah आज madhubani से हुंकार भरेंगे। झंझारपुर के ललित कर्पूरी स्टेडियम में उनकी जनसभा है। इंडिया गठबंधन के गठन के बाद amit shah पहली बार Bihar आ रहे हैं और ऐसे में सबकी निगाहें उन पर टिकी हुई है। वहीं पहली बार amit shah अररिया जिले का भी दौरा करने वाले हैं और आज वो जोगबनी भी जाएंगे, जहां वे इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट में एसएसबी जवानों के रहने के लिए बने आवासीय परिसर का उद्घाटन करेंगे और उनके दौरे को लेकर तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। amit shah आज 11 बजे दिन में हेलीकॉप्टर से झंझारपुर पहुंचेंगे और यहां वे मेरी मिट्टी मेरा देश कार्यक्रम करेंगे। madhubani, दरभंगा, सीतामढ़ी, सहरसा और सुपौल में कार्यकर्ताओं के साथ लोकसभा प्रवास करेंगे और आम सभा को संबोधित करेंगे। इसको लेकर मंच के पीछे हेलीपैड भी बनाया गया है। तो देश के गृह मंत्री amit shah आज Bihar दौरे पर आ रहे हैं और इस साल उनका ये छठा दौरा है। आज वो madhubani के झंझारपुर में जनसभा करेंगे और अररिया के जोगबनी में एसएसबी के जवानों के लिए आवासीय परिसर का उद्घाटन करेंगे। सीमांचल में शाह का दूसरा दौरा होगा, जबकि मिथिलांचल में पहला दौरा है और उनके इस दौरे पर Bihar में सियासी पारा चढ़ गया है। सत्ता पक्ष और विपक्ष के नेताओं में वार पलटवार हो रहा है।
माननीय amit shah जी मिथिला की पावन धरती पर आ रहे हैं, तो हमारी उम्मीद है कि सनातन धर्म मानने वाले जननायक कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दीजिए। पिछड़े और अति पिछड़े जो सनातन धर्म की परंपरा के हैं, कक्षा 1 से 8 तक उनकी आपने छात्रवृत्ति बंद कर दी है, उस योजना को लागू करिए।
लाख Bihar का दौरा कर लें, Bihar में 4 सीट नहीं मिलने वाला है 40 में। Bihar की चिंता अभी सता रही है सत्ता के लिए, अपनी पार्टी की प्रचार के लिए आ रहे हैं। अरे Bihar की जनता की चिंता है तो Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दे दें, Bihar को विशेष पैकेज दे दें, तब तो बात समझ में आती है। मणिपुर जल रहा है, मणिपुर की चिंता करें।
अब तो amit shah जी, नरेंद्र मोदी जी, योगी आदित्यनाथ जी, भाजपा के तमाम बड़े नेता Bihar में ही रहेंगे। एक जाएंगे दूसरे आएंगे, क्योंकि ये देख रहे हैं कि Bihar में बुरी तरह से हार हो रही है और 2, 4, 5, 10 सीटों तक पहुंचने के लिए भी सबको कड़ी मशक्कत करनी है। तो सब लोग कड़ी मेहनत करेंगे, यहीं रहेंगे ये लोग, लगातार माहौल बिगाड़ने की कोशिश करेंगे। देखिए शायद 2, 4, 10 सीटें आ जाएं इन लोगों को।
और लालू जी के 15 वर्ष, इन दोनों को मिलाकर अगर समय जोड़े तो हुआ ये 35 वर्षों का समय। इसमें Bihar में समाजवादी धारा के लोगों का ही शासन रहा है, लालू और नीतीश जी का ही शासन रहा है। आपने अगर जनता के लिए कुछ भी किया होता तो आज amit shah जी के दौरे से आपको डरने की आवश्यकता नहीं होती। और ये डर इसलिए भी कायम रहना चाहिए क्योंकि 10 वर्षों में हमने Bihar में और देश में इतनी उल्लेखनीय उपलब्धियों को हासिल किया है कि जिससे आपको डर लगता है, और ये डर कायम रहना चाहिए।
और झंझारपुर से संपादक अशोक मिश्र इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। अशोक जी, मिथिलांचल की धरती पर amit shah के आगमन को लेकर तैयारियां पूरी है, जनता में उत्साह है, कार्यकर्ताओं में, नेताओं में उत्साह है, लेकिन एक के बाद एक amit shah Bihar का दौरा कर रहे हैं। पिछले एक साल की बात करें तो ये छठा दौरा है amit shah का, क्या मायने इस दौरे के?
बिल्कुल देखिए रश्मि, इंडिया गठबंधन बनने के बाद amit shah जी का ये पहला दौरा है, वो भी मिथिलांचल में है और मिथिलांचल में भी मिथिलांचल के अंतिम छोर में है। ये कह सकते हैं कि इस दौरे को लेकर के बीजेपी के कार्यकर्ता और नेता काफी उत्साहित हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सुरक्षा के चाक चौबंद व्यवस्था किए गए हैं और देखिए किस तरह से चप्पे चप्पे पर सुरक्षा कर्मी तैनात हैं और जांच की जा रही है। सुरक्षा के तो पुख्ता इंतजाम है ही, लेकिन कहीं किसी तरह की अप्रिय घटना न घटे इसके लिए पूरे इंतजाम किए गए हैं। और इसलिए आप देख रहे हैं कि सुरक्षाकर्मी पूरी तरह से आज सुबह से ही मुस्तैद हैं। और उसके बाद अब देखिए ये मुख्य मंच है, मुख्य मंच पर अब नेताओं के आने का सिलसिला शुरू हो गया है और नेता अब आने लगे हैं। इसका मतलब है कि कार्यक्रम की अब विधिवत शुरुआत अब हो जाएगी। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि दरभंगा में जो 3 सीटें हैं, दरभंगा, madhubani और झंझारपुर, तो दरभंगा और madhubani ये दोनों बीजेपी के खाते में हैं और झंझारपुर की सीट जदयू के खाते में है। बीजेपी चाहती है, चूंकि नीतीश कुमार बीजेपी से अलग हो गए हैं, इसलिए बीजेपी चाहती है कि इस बार दरभंगा और झंझारपुर की सीट पर भी उसका कब्जा हो। यही वजह है कि amit shah झंझारपुर में आ रहे हैं। हमारे साथ यहाँ के स्थानीय नेता हैं, हम उन लोगों से बात करेंगे। क्या लगता है केंद्रीय गृह मंत्री का यह पहला दौरा है, कितना यह दौरा सफल रहेगा?
यह दौरा जो गृह राज्य मंत्री जी का है मिथिलांचल में, सबसे प्रथम मैं उनको हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं पूरे पूरे मिथिलावासी की ओर से कि आपका स्वागत है सर, आप आइए और मिथिला को कुछ ऐसा दें क्योंकि मिथिला भी पूरे देश में अपना नेम फेम बिखेर सके। आज के डेट में मिथिला को मिथिला पेंटिंग और मखाना से जाना जाता है और हम चाहेंगे कि विकास की ओर भी मिथिला बढ़े और विकसित क्षेत्र में भी मिथिला का नाम आए, बस इतना ही हम चाहेंगे। और amit shah जी से यही आग्रह निवेदन है कि कुछ ऐसा चीज मिथिला में दे दे उद्योग के क्षेत्र में, ताकि मेरा क्षेत्र काफी आगे बढ़ सके।
पिछले दफे आप लोग के साथ जदयू थी, जदयू को आप लोगों ने वोट दिया था, इस बार क्या चाहते हैं कि बीजेपी खुद उम्मीदवार यहाँ खड़ा करे?
देखिए, पिछले बार भले ही जदयू के साथ हम लोग का गठबंधन था और जदयू ने सीट निकाला, लेकिन जदयू ने सीट नहीं निकाला, सीट भारतीय जनता पार्टी का हर एक कार्यकर्ता ने निकाला, क्योंकि हमारे पास कार्यकर्ता है, वोटर है, सारा मेरा है। सिर्फ वो एक डम्मी के तरह थे, आए और जीत के चले गए और सीट उनके झोली में चला गया, लेकिन सीट हमने जीता था, न कि जदयू ने जीता था।
कितना लाभ होगा amit shah जी के आने से?
amit shah जी के आने से लाभ ही नहीं, देश की जो जनता है और खास करके मिथिलांचल में एक मिसाल कायम होने जा रहा है। और आने वाला जो समय होगा भारतीय जनता पार्टी का, ये झंझारपुर लोकसभा जो है ये सुरक्षित भाजपा के लिए होगा।
इंडिया गठबंधन बनने के बाद पहली दफा आ रहे हैं amit shah जी,
amit shah जी मिथिला पहली दफा आ रहे हैं। मिथिला में हम कार्यकर्ता लोग पीछे हैं, लेकिन जनता आगे है। जनता इस बार भारी बहुमत से माननीय मोदी जी को पुनः कुर्सी पर स्थापित करने का काम करेगी। खास करके मिथिला जो है, मिथिला में अटल जी मैथिली को अष्टम अनुसूची में नाम दिलाने का काम अटल जी किए थे। यहाँ दरभंगा में एयरपोर्ट देने का काम भाजपा सरकार के द्वारा माननीय मोदी जी के द्वारा किया गया। दरभंगा में एम्स देने का काम किया गया, जिसको नीतीश कुमार नहीं बनने दिए और जमीन उपलब्ध नहीं कराया। यहाँ के जनता को उपेक्षित कर रहे हैं नीतीश कुमार जी। इस बार भारी बहुमत से पुनः माननीय मोदी जी की सरकार बनाएंगे।
लेकिन यहाँ तो कई काम नीतीश जी ने किया, खास करके अभी आप देखिए कि कई बड़ी परियोजनाएं दी यहाँ पे। मिथिला हाट का निर्माण संजय झा जी ने करवाया। अगर आप कहिए तो मिथिला में कई ऐसे जो पुराना हॉस्पिटल है उसको उस हॉस्पिटल को एक तरह से कहिए विस्तृत रूप देने का काम जो है सो नीतीश जी ने किया। फिर तारामंडल का निर्माण किया, कई विकास की परियोजनाएं उन्होंने मिथिला को दी है। फिर भी नीतीश जी से इतनी करवाहट।
मिथिला, मैथिली और मैथिल को बढ़ाने का काम भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ही किया गया। मिथिला तक जहां तक सवाल है तो भाजपा के रग रग में मिथिलावासी को आगे बढ़ाने के लिए शुरू से कृत संकल्पित है। आपके सामने में है सारा कुछ, आप देख लीजिए जो मैथिली के अष्टम अनुसूची में कौन नाम दिलाए, दरभंगा में कौन किए, रेल परियोजना कौन से चलाए, यहाँ पर सारा काम आपके सामने है। जनता की जहाँ तक सुरक्षा और व्यवस्था की स्वास्थ्य की समस्या है तो आयुष्मान भारत लाने का काम किए माननीय मोदी जी। हर गरीब के खाता में जो 5 लाख का इलाज आप एक साल में फ्री करा सकते हैं, ये भी माननीय मोदी जी गरीब के लिए चिंता किए। जन जन के भूख, जो भूखा कोई नहीं रहे, हर भूखा के लिए चावल मुफ्त में अभी अनाज देने का काम मोदी जी किए। कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो माननीय मोदी जी की योजना का लाभ नहीं लिए। आप भी हैं तो आप भी माननीय मोदी जी की योजना का लाभ लिए, चाहे वैक्सीन लिए कोरोना का। हर घर में माननीय मोदी जी के, हर आदमी में माननीय मोदी जी के योजना का लाभ मिला है। माननीय amit shah जी के नेतृत्व में आज पूरा भारत सुरक्षित है। माननीय amit shah जी बोले थे जो मैं मर जाऊंगा लेकिन 370 हटाऊंगा, और हटा करके भारतवासी को दिए। माननीय amit shah जी का अमूल छाप है भारतवासी पर और मिथिलावासी पर।
युवाओं की बात अगर तेजस्वी आए हैं नीतीश के साथ, तो युवाओं की बात करते हैं। अब शिक्षकों की बहाली, कई ऐसे रोजगार के अवसर प्रदान किए जा रहे हैं। मिथिलांचल में विकास की यात्रा जो है सो नीतीश ने शुरू की है। फिर लगता क्या है कि झंझारपुर में अगर amit shah जी का कार्यक्रम होगा तो बीजेपी को इसका लाभ मिलेगा?
निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। युवाओं के लिए केंद्र सरकार ने, मोदी जी ने स्किल इंडिया के तहत, खेलो इंडिया के तहत और बहुत सारे ऐसे युवाओं के लिए आर्मी में बहाली जो 4 साल की हुई है इस तहत, और काफ़ी ऐसे काम जो युवाओं के लिए किए हैं, तो निश्चित रूप से सब युवा मोदी जी के साथ है और युवाओं की पसंद मोदी जी, amit shah जी हैं, इसमें कोई दो राय नहीं।
तो देखिए रश्मि, लोग खुश हैं, बीजेपी के कार्यकर्ता और नेता काफी प्रसन्न हैं।
जी
अभी हालांकि amit shah जी के आने में काफी विलंब है, लेकिन फिर भी इनमें उत्साह है और ये इंतजार कर रहे हैं कि अपने नेता का, और इन्हें उम्मीद है कि कहीं न कहीं उसका लाभ इन्हें मिलेगा। अब देखना यह है कि amit shah जी आकर के अपने कार्यकर्ताओं को, नेताओं को कौन सा मंत्र फूंकते हैं, लेकिन इतना जरूर कह सकते हैं कि इनमें उत्साह है और यही वजह है कि लोग सुबह से ही इंतजार कर रहे हैं। रश्मि।
बिल्कुल अशोक जी, और खास करके अगर इंडिया गठबंधन की हम बात करें तो लगातार एक के बाद एक बैठक इंडिया गठबंधन की तरफ से की जा रही है, लेकिन अब बीजेपी भी पीछे नहीं रहना चाहती और यही कारण है कि मिथिलांचल की धरती से इस दौरे की शुरुआत होगी और खास करके कार्यकर्ताओं को टास्क दिया जाएगा, उनसे बातचीत की जाएगी, कैसे आगे का रास्ता तय किया जाए 2024 का, ये एक बड़ी जिम्मेदारी है और इसीलिए ये दौरा बेहद अहम माना जा रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए हमने पहले कहा कि इंडिया गठबंधन बनने के बाद पहली दफा amit shah जी आ रहे हैं।
जी
यही वजह है कि बीजेपी यहाँ पूरा ताकत दिखाना चाहती है और यह दिखाना चाहती है कि मिथिलांचल उसका गढ़ रहा है और इसमें झंझारपुर की सीट को भी वो इस बार अपने खाते में ले जाएगी।
जी चलिए अशोक जी, हम आपसे लगातार जुड़ते रहेंगे। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।
तो बीजेपी के कार्यकर्ताओं में, नेताओं में गजब का उत्साह देखने को मिल रहा है। थोड़ा विलंब जरूर है, लेकिन इंतजार किया जा रहा है amit shah का, जब वो आएंगे और मंच से हुंकार भरेंगे।